के ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट में हम देखने वाले हैं संविधान के 30 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। तो प्लीज़ आप इस टेस्ट को पूरा एंड तक लगाइएगा और 30 में से आप कितने सही कर पाते हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको टेस्ट पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प हो सके। और इससे पहले भी मैं संविधान पर कई टेस्ट ले चुका हूँ, उनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर किए उन सभी टेस्ट में भी, तो उनको भी आप जरूर देख लेना। बाकी अगर आप चाहते हैं डेली इसी तरीके से आपको ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट की वीडियो, साथ ही साथ रीजनिंग और मैथ की वीडियो मिलती रहे तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को।
आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच से छः सेकंड दिए जाएंगे, उस पाँच से छः सेकंड में प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को एक लाइक के साथ, तो प्लीज़ लाइक जरूर किया करें। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन रहेगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। तो बिल्कुल सही, अगर आप यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी लगा रहे हैं तो मुख्यमंत्री की जो नियुक्ति की जाती है वो राज्यपाल के द्वारा की जाती है। Option C is the right answer. Question number two, संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन कौन चलाता है? तो बिल्कुल सही है दोस्तों, अगर आप ऑप्शन बी लगा रहे हैं राष्ट्रपति द्वारा तो बिल्कुल सही है, राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, राज्य का राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो तीसरे का राइट आंसर बिल्कुल सही, ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा, राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर फोर, किस राज्य में विधानसभा सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? तो बिल्कुल सही है, यहाँ पे फोर का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। क्वेश्चन नंबर फाइव, विधानसभा एवं विधान परिषद के वर्ष में कम से कम कितने अधिवेशन होने अनिवार्य है? बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, आप साथ ही साथ राइट आंसर भी बताते रहें क्योंकि मैं आपको प्रॉपर टाइम देता हूँ पाँच से छः सेकंड, जिसमें आप नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर बता सकते हैं। अगर टेस्ट पसंद आ रहा है तो दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए जल्दी से। बिल्कुल सही, पांचवें का राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी कि दो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो इसमें बोला जा रहा है विधान परिषद के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो देखिए पहले वाला ऑप्शन सही रहेगा और ऑप्शन बी भी बिल्कुल सही है आपका, और आपका सी भी यहाँ पे सही हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं, इनमें से कोई भी असत्य नहीं है, सारे सत्य है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाएंगे, ऑप्शन डी हो जाएगा भाई। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के द्वारा किस राज्य को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है? तो ये बच्चे बच्चों को पता है, राइट आंसर हर एक का आना चाहिए कमेंट बॉक्स में।
तो बिल्कुल सही है, सातवें का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, वर्तमान में भारत में कितने राज्यों में विधान परिषद कार्यरत है? तो बिल्कुल सही, आठवें का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठक में राज्य का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो नौवे का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन, राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल आ, की कुल संख्या है। तो ये क्वेश्चन मैंने अभी भी आपको कराया था तीन चार दिन पहले ही शायद, और ये बिल्कुल सही है, ग्यारहवें का राइट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो बिल्कुल सही, बारहवें का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश कितनी उम्र तक अपने पद पर बना रह सकता है? तो थर्टीन का राइट आंसर बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन डी लगा रहे हैं। दोस्तों राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताए बताते रहें। सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? बिल्कुल सही है, यहाँ पे फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे प्राप्त है? फिफ्टीन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश थी। तो बिल्कुल सही है दोस्तों, सोलहवें का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न में से भारत के किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में काम किया? तो बिल्कुल सही है, यहाँ पे सेवनटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी।
बिल्कुल सही, अट्ठारहवें का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? तो बिल्कुल सही है दोस्तों, उन्नीसवें का right answer option B right हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारत में न्यायपालिका है। तो देखिए यहाँ पे बिल्कुल सही है, बीसवें का राइट आंसर ए हो जाएगा। ट्वेंटी वन, भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तो देखिए यहाँ पे इसको मैं कर लेता हूँ ट्वेंटी फाइव ऑप्शन को, क्योंकि अभी जो रिसेंटली एक नया हाई कोर्ट बना है आंध्र प्रदेश में, सेपरेट हाई कोर्ट बन गया है, ठीक है। तो ये अभी बना है दो हज़ार उन्नीस में ही, तो आपके पच्चीस हो गए हैं, ठीक है। तो अब total number of high high court कितने हैं, उच्च न्यायालय कितने हैं इंडिया में, ट्वेंटी फाइव, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, इसको मैं करेक्ट कर दूंगा बाद में। नेक्स्ट है आपका उच्च न्यायालय ट्वेंटी टू, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो ट्वेंटी टू का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु तक अपना पद धारण कर सकते हैं? तो ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर जो रहेगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, थोड़ा जूम कर लेते हैं। उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो देखिए ट्वेंटी फोर का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बिल्कुल सही, आप सभी इसका इसका राइट आंसर लगा दिया होगा। ट्वेंटी फाइव, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन है? तो ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित निम्न में से किस उच्च न्यायालय की अधिकारिता सर्वाधिक क्षेत्रों पर है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। तो गुवाहाटी हाई कोर्ट की सबसे अधिक है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, भारत के संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार की आपातकालीन व्यवस्थाएं दी गई है? तो ये भी आपको पता होगा, आंसर आना चाहिए भाई बिल्कुल कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, तीन तरीके की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है?
बिल्कुल सही है आपका थर्टी सॉरी ट्वेंटी एट का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, युद्ध या बाहरी आक्रमण के कारण की गई आपातकाल की घोषणा का सांसद द्वारा अनुमोदन होना चाहिए। तो ट्वेंटी नाइन का देखें यहाँ पे राइट आंसर बिल्कुल सही है, ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा देश में अभी तक कितनी बार की बार की गई है? तो राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कितनी बार की गई है, जल्दी से ऑप्शन बताइए, ए बी सी डी में से कौन सा होगा? तो यहाँ पे राइट आंसर जो रहेगा सी रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो आई होप कि आपको ये टेस्ट पसंद आया।